नमस्ते माजमिक निउजरे में आप सबका स्वागत है आज हम इस एट्वी वीडियो में क्लास 12 हिंदी निमंद कुटज का संचिप्त उत्तरिय प्रेश्णों का टेस्ट देंगे उत्तर आपको जैसा कि आप निर्देश देख रहे हैं आनधिक 5-6 सब्दों में ही उत्तर देना होता है ठीक है तो चलिए प्रेश्णों को देखते हैं और फिर आपको उत्तर देने की कोशिज करें और मैं भी आपको यहां जो उत्तर दिया हुआ है उनको दिखाऊंगा और तो जो बड़े होंगे छोटा किया जाएगा तो पहला प्रेशन आप देख रहे हैं 2022 माया है मनुस्य कि इसकी इच्छा से जी रहा है इस फ़स्ट की जी है तो पांचे सब्दों में उतर देना है आपको उतर है दुसरों की इच्छा से कहा गया है अनधिक पांचो सब्दों में अधिक सदिक या अधिक ना हो पांचो सब्दों से उतर या चारी सब्दों में आपको उतर पुरा हुआ है इसे याद कर लेंगे अगला है इस गिरिकुट विहारी का नाम क्या है या पंक्ति किसको संकेतित है उत्तर कुटज यहाँ एक सब्द है तो एक सब्द में भी आप उत्तर लिख सकते हैं यहाँ फिर आप कुटज को संकेतित है ऐसे लिख दें तो वाग्य हो जाएगा यहाँ अपर लिखें किसको संकेतित है कुटज को संकेतित है अब ऐसे भी लिख सकते हैं या कुटज लिख भी लिख देंगे तो हो जाएगा अगला प्रश्णा है सिर्फ जी ही नहीं रहे है हस भी रहे है या पंक्ती किसको संबोधित है उत्तर या पंक्ती कुटज को संबोधित है यहां गिने तो एक, दो, तीन, चार, पांच, छे हो गया पांचो सब्दों में देना है तो आप यह उत्तर पूरा छे सब्दों हो गया यह भी आपका ठीक है कुटज को संबोधित है इतना में लिखेंगे तो हो जाएगा अगला है जीता है और सांस जीता है यह पंक्ती किसको संकेतित है यह पंक्ती कुटज को संकेतित है जीता है और सांस जीता है यह पंक्ती किसको संकेतित है यह पंक्ती कुटज को संकेतित है तो यहां उत्तर हो गया एक, दो, तीन, चार, पांच, छे पस आगे हमको लिखना नहीं है सर्जी लिख दिये समझने के लिए पर आपका उत्तर यहीं है हो गया अगला प्रश्ण है दिवेदी जी के अनुसार सुखी कौन है दुखी कौन है उत्तर जिसका मन में जिसका मन वस में है वह सुखी तदा जिसका मन बस में नहीं है वो दुखी है यहां बहुत बड़ा हो जा रहा उत्तर तो इसको हम लोग छोटा करेंगे अलाकि उत्तर सही है और अनदिक पांच से सब्दों उत्तर देना है तो हम कुसिस करेंगे परवस मन दुखी कॉमा स्वावस मन सुखी यहीं बोलना भी चाह जा रहा है यहां पर जिसका मन बस में है मतब स्वावस वो सुखी स्वावस मन सुखी तदा जिसका मन बस में नहीं है वो दुखी बस में नहीं है मतब परवस है तो परवस मन दुखी तो स्वावस मन सुखी तो उत्तर हो गया दिवेदी जी का अनुसार सुखी कौन है दुखी कौन है उत्तर परवसमन दुखी सुववसमन सुखी अब उपर निचे भी पहले इसको भी बहुत सकते हैं सुववसमन सुखी परवसमन दुखी अगला प्रेश्चन सी वाली कहां इस्ती थे अब आप बलिए कि इसके जगह पर ऐसे लिखने से नहीं होगा देखे कहा गया है पांच वा सब्दम उत्तर देना है यहां पर बहुत सारे हो जा रहे एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, गारा, बारा, तेरा, चौदा, पन्दा, सुल्ण, सुल्ण, सत्रा हम उत्तर सही गलत का सवाल नहीं है उत्तर तो सही है ही और ये भी वही का आगया है पर आपको जो व्यक्त करना है पांचो सब्दों में उससे जादा नहीं करना है इसी लिहाज से हमने ऐसा लिखा है तो दिवेदी जी कनुसार सुखी को ने, दुखी को ने परबसमन दुखी, सवबसमन सुखी आगे है सीवालिक कहां इस्तित है उत्तर है सीवालिक हिमाले की तलहटी में इस्तित है एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ हो जा रहा है हम से लिखेंगे तलहटी में इस्तित है उत्तर पुरा हो जाएगा सीवालिक कहां इस्तित है अब लिएगा तलहटी में इस्तित है चार सब्दों में उत्तर पूरा हुआ आते हैं आगे अगला प्रश्ण है सुभा निकेतन किसे कहा गया है किसने ऐसा कहा है किसे कहा गया है किसने ऐसा कहा है सुभा निकेतन परवत को कहा गया है किसने ऐसा कहा है तो लेखक जिनका नाम में आपका हजारी परसाद दिवेदी अब इसे आप लिख सकते हैं हम लोग ऐसे यहां बहुत बड़ा हो गया है छोड़ा कर लिखें हजारी परसाद आचा रहे हजारी परसाद दिवेदी चार तेसे ही हो गए हजारी परसाद दिवेदी परवत को किसे का आगया है परवत को हजारी परसाद दिवेदी ने परवत को यह दिवेदी जी ने परवत को लेखक ने परवत को दुछ तरफ समझ गए किसे कहा गया है और किसने कहा है दोनों के एक साथ उत्तर देंगे हम हजारी से उत्तर देंगे हजारी परसाद दिवेधी ने चार सब्स हो गया परवत को पांचे कड़ी पाई हो गया सुभा निकेतन किसे कहा गया है किसने ऐसा कहा है उत्तर हजारी परसाद दिवेदी ने परवत को हो गया चार सब्द हैं उत्तर दुनों का हो गया पूला याग वलक क्या कौन थे ब्रह्म वादी रिसी लिखने से हो जाएगा दो सब्दे अब ब्रह्म वादी रिसी थे देखे यहां दो सब्द ले लिए यहां से दो सब्द ले लिए याग वलक्या ब्रह्मवादी रिसी थे बहुत बड़े लिखने की जरुवत नहीं है ब्रह्मवादी कोई बड़ा चोटा नहीं होता है ब्रह्मवादी ब्रह्मवादी है तो याग वलक्या ब्रह्म वादी रिसी थे ये पूरा वाक्य में उत्तर हो जाएगा आपका एक दो तीन चान में ठेक तो इसी के साथ 2016 से लेकर 2022 तक के आए वे तबान प्रश्णों को संचिप्त उतर ये प्रश्णों को लगो उतर ये प्रश्णों को हमने पूरा किया सियर भी कर सकते हैं अब हम आगे बढ़ेंगे दूसरे पाटकों करेंगे इस वीडियो में इतना ही धन्यवाद